जयपुर से प्रकाशित अधिकांश समाचार पत्रों ने पेरिस ओलंपिक में मनु भाकर द्वारा भारत के लिए पहला मेडल जीतने, विश्व बाघ दिवस सहित सीयूईटी यूजी के परिणाम घोषित होने की खबर को प्रमुखता से प्रकाशित किया है। पेरिस ओलंपिक में 10 मीटर एयर पिस्टल में मनु भाकर द्वारा कांस्य पदक जीतने की खबर को दैनिक भास्कर ने मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। खबर में मनु को शूटिंग में पदक लाने वाली पहली महिला बताते हुए प्रधानमंत्री द्वारा दिए गए बधाई संदेश को भी प्रकाशित किया गया है। वहीं राजस्थान पत्रिका ने भी मनु भाकर की जीत की खबर के साथ उसके अनुभव पर लेख को प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार मनु भाकर की इस जीत से 12 साल बाद भारत को फिर से निशानेबाजी में पदक हासिल हुआ है। एनटीए द्वारा सीयूईटी यूजी के परिणाम घोषित होने की खबर को पंजाब केसरी ने मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र लिखता है कि 19 जुलाई को आयोजित हुई परीक्षा में कथित अनियमितताओं को लेकर नतीजे जारी करने में देरी हुई। वहीं अब घोषित परिणाम के आधार पर स्नातक दाखिल प्रक्रिया शुरू होगी। राजस्थान पत्रिका ने प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी में बढ़ रहे एआई के इस्तेमाल पर अध्ययन की खबर को प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार नीट और जेईई सहित विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में एआई की मदद से विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं। खबर में समाचार पत्र द्वारा एआई कोच सहित एक्सपर्ट की राय पर भी प्रकाश डाला गया है। दैनिक नवज्योति ने विश्व बाघ दिवस पर खास खबर को प्रकाशित करते हुए प्रदेश सहित देश भर में बढ़ती बाघों की संख्या पर प्रकाश डाला है। समाचार पत्र द्वारा बाघ विशेषज्ञों की राय को प्रकाशित करते हुए नाहरगढ़ बायोलॉजिकल पार्क और अभेड़ा पार्क को पर्यटन की नजर से भी अहम बताया गया है। समाचार जगत ने जोधपुर एम्स में सड़क दुर्घटना की शिकार एक महिला अनीता द्वारा किए गए अंगदान से चार लोगों को नया जीवन मिलने की खबर को मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। खबर के अनुसार जोधपुर में सड़क हादसे के बाद ब्रेन डेड घोषित होने पर महिला द्वारा किडनी, लिवर और हृदय सहित अंगदान करने पर चार लोगों को नया जीवन मिला है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा राजस्थान, तेलंगाना और झारखंड सहित नौ राज्यों में नए राज्यपाल की नियुक्ति किए जाने की खबर को राष्ट्रदूत ने मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार हरिभाऊ किशन राव को राजस्थान, गुलाबचंद कटारिया को पंजाब सहित संतोष कुमार गंगवार को झारखंड का राज्यपाल नियुक्त किया गया है।
अंग्रेजी समाचार पत्र टाइम्स ऑफ इंडिया ने कार्बन पृथक्करण के माध्यम से प्रदेश की झीलों को होने वाले लाभ पर विश्लेषणात्मक खबर को प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार राज्य वेटलैंड प्राधिकरण द्वारा जल संसाधनों की सुरक्षा के लिए कार्बन पृथक्करण से जलवायु परिवर्तन को नियंत्रित कर झीलों सहित अन्य जल संसाधनों की सुरक्षा की जा सकेगी। अंग्रेजी समाचार पत्र द इकोनॉमिक टाइम्स ने एयरपोर्ट पर लंबी कतारों से निजात पाने के लिए स्वसेवा के नवाचार की खबर को प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार प्राय रूप से हवाई अड्डों पर यात्रियों की लगने वाली लंबी कतारों के उपाय के लिए स्वसेवा और एआई का उपयोग किया जा रहा है। वहीं खबर में इस नवाचार पर विशेषज्ञों सहित यात्रियों की राय को भी प्रकाशित किया गया है। तो ये थी जयपुर से प्रकाशित समाचार पत्रों की आज की सुर्खियां।